दोस्तों रेडमी ने इंडिया के अंदर एक और फ़ोन लॉन्च कर दिया काफ़ी ज़्यादा टाइम बाद, Redmi 10a sport. तो दोस्तों Redmi 10 आया था काफ़ी टाइम पहले, अब 10a sport आ चुका है। इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको बताऊंगा दोस्तों इसके अंदर आपको कैसे फीचर्स मिलते हैं, आपको रेडमी का लेटेस्ट फ़ोन 10a sport लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। बाकी दोस्तों बॉक्स के ऊपर जो इसका प्राइस है वो तो अलग है, लेकिन ये आपको मिल जाएगा दोस्तों ग्यारह हज़ार में। इसका प्राइस है एक्चुअल में इलेवन थाउजेंड। और दोस्तों ऑनलाइन कई बार सेल भी लगती रहती है, हो सकता है आपको और भी ज़्यादा सस्ता मिल जाए। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। बॉक्स पे तो वैसे इसका रेट चौदह हज़ार है, फोर्टीन थाउजेंड। चलिए देखते हैं दोस्तों ग्यारह हज़ार में इसके साथ आपको क्या क्या दिया गया है इलेवन थाउजेंड में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर। इसके बाद ये मिनी बॉक्स दिया गया है जिसमें पीछे लगा हुआ है दोस्तों सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ आपको इसके कुछ यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं इस तरीके से। बाकी दोस्तों कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता, जो कि होना चाहिए था बॉक्स के अंदर, थोड़ा सिंपल ही होता, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए था। इसके बाद दोस्तों आपको ये डेटा केबल मिल जाती है। अब इसमें कमी ये है टाइप सी केबल इसके साथ आपको नहीं दी गई ग्यारह हज़ार में, जो मुझे इसके अंदर कमी लगी। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, जो कि दोस्तों सिंपल दस वॉट का ही चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट नहीं दिया गया, नॉर्मल टेन what का ही मिलता है। तो ये मुझे इसके अंदर दूसरी कमी लगी। अगर चार्जर और ज़्यादा फास्ट होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। और टाइप सी केबल भी नहीं दी गई, कवर भी नहीं मिलता। तो दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो Redmi 10a sport के साथ आपको काफ़ी एवरेज ही मिलते हैं, क्योंकि कवर भी नहीं है, टाइप सी केबल भी नहीं है, चार्जर भी फास्ट नहीं है। तीनों चीज़ें काफ़ी एवरेज ही हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा वैसे बढ़िया मिल जाता है क्वालिटी में। हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है दोस्तों, पूरे बैक पैनल पे लाइनिंग्स मिल जाती हैं। और कैमरे के पास जो है आपको थोड़ा ग्लॉसी पैटर्न दिया गया है दोस्तों, ज़्यादा शाइनी मिल जाता है कैमरे का मॉड्यूल। आप देख सकते हैं कैमरे का डिज़ाइन कुछ इस तरीके से है, रेडमी की ब्रांडिंग है इसमें, और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको कैमरे के मॉड्यूल के अंदर मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों कंप्लीट डिज़ाइन आप देख सकते हैं। आपको इसका डिज़ाइन जो है दोस्तों कैसा लग रहा है ब्लैक कलर में आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे दोस्तों आपको थोड़ा सा पैटर्न ग्लॉसी मिल जाता है, शाइनी, और पूरा बैक पैनल जो है साइडों से नीचे की तरफ आपको सारा जो है हार्ड प्लास्टिक के टाइप का मिल जाता है। तो स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे इसके बैक पैनल पे। साइडों से जो दोस्तों इसका डिज़ाइन है वो कर्व्ड है, तो ग्रिप करने में भी काफ़ी बढ़िया लगता है दोस्तों। तो दोस्तों लुक वाइज तो वैसे इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा ही मिल जाता है और क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों इसको ऑन कर लेते हैं, देखते हैं इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो कैसी मिलती है। तो डिस्प्ले का साइज़ तो इसके अंदर आपको दिया गया है दोस्तों सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ के आसपास, तकरीबन साढ़े छः इंच की डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है। लेकिन इसके अंदर आपको I P S display दी गई है, वो भी दोस्तों एच डी प्लस। तो full H D plus display इसके अंदर आपको नहीं दी गई, एच डी प्लस ही मिलती है। और एमोलेड डिस्प्ले भी इसके अंदर आपको नहीं दी गई, तो ये चीज़ मुझे इसके अंदर थोड़ी सी कमी लगी। अगर होती तो बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाता, इस फ़ोन की डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती। बाकी दोस्तों अब डिस्प्ले की क्वालिटी एक्चुअल में कैसे मिलती है आपको वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर दोस्तों आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। तो चलाने में दोस्तों नॉर्मली जैसा आपको रेडमी के फ़ोन्स मिलते हैं वैसे ही हैं। बाकी दोस्तों आपको जो है रेडमी के फ़ोन्स चलाने में कैसे लगते हैं ये तो आपकी पसंद के ऊपर ही मैटर करता है।
आपको ये कैसा लग रहा है देखने में फीचर्स वगैरह, ये दोस्तों आपकी पसंद के ऊपर ही मैटर करता है। लेकिन एक चीज़ दोस्तों मुझे इसके अंदर थोड़ी सी डाउन ये लगी, इसके अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट नहीं दिया गया। इसके अंदर दोस्तों आपको नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट मिलता है, जो मुझे इसके अंदर एक और कमी लगी। अगर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता तो चलाने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाता ये फ़ोन और ज़्यादा एक्सपीरियंस जो है बढ़िया हो जाता। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, चेक कर लेते हैं दोस्तों कहीं फीचर छुपा हुआ हो तो ऐसा कोई चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती इसके अंदर। अब दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिज़ाइन तो दोस्तों इसके अंदर आपको मिल जाता है नॉच वाला, एजिस बेजल्स नॉर्मल दिए गए हैं। डिस्प्ले के जो दोस्तों कलर्स हैं वो तो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई दिक्कत है। ब्राइटनेस भी आपको सही दी गई है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर इसके अंदर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। हाँ, अगर इसके अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता, फुल एच डी प्लस display होती तो और ज़्यादा बढ़िया हो जाता, क्योंकि प्राइस जो है इसका कम नहीं है, ग्यारह हज़ार के आसपास है, तो ये फीचर्स होते तो और ज़्यादा बढ़िया रहता। इस एंगल से भी दोस्तों आप इसका डिज़ाइन देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से मिल जाता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोस्तों काफ़ी स्लिम फ़ोन है, पतला है काफ़ी। इस तरफ आपको सिम की ट्रे दी गई है। सिम की ट्रे ऐसे मिल जाती है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं दोस्तों। ये चीज़ इसके अंदर काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों ये फ़ोन फोर जी है। नीचे की तरफ आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता, वो ऊपर की तरफ दिया गया है। माइक, स्पीकर और चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जो कि टाइप सी पोर्ट तो नहीं है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन है। ऊपर की तरफ आपको हेडफोन जैक मिल जाता है। बाकी दूसरे फीचर्स नहीं दिए गए, जैसे noise cancellation mic, I R blaster, जिससे टीवी, एसी वगैरह आप कंट्रोल कर सकते हैं, तो ये चीज़ इसके अंदर आपको नहीं दी गई। लेकिन एक चीज़ बहुत कमाल की है दोस्तों, इसके अंदर आपको ग्यारह हज़ार में दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो सिक्स जी बी रैम है इसके अंदर, one twenty eight G B internal storage. तो रैम और स्टोरेज तो इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। ये चीज़ इस फ़ोन के अंदर आपको बहुत ही बढ़िया दी गई है, ये चीज़ बहुत अच्छी है। एंड्रॉयड का 11 वर्जन ही मिलता है दोस्तों, अगर अपडेटेड वर्जन 12 होता तो और ज़्यादा बढ़िया होता। उम्मीद करते हैं जल्दी इसके अंदर आपको अपडेट देखने को मिल जाए। फेस अनलॉक का ऑप्शन दिया गया है, स्पीड आप देख सकते हैं दोस्तों आपको ठीक ठाक मिल जाती है, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको बैक पैनल पे मिल जाता है, इसकी स्पीड भी आपको नॉर्मल मिल जाती है। बस थोड़ा सा जो इसका प्लेसमेंट है फिंगरप्रिंट स्कैनर का, वो डिटेक्ट करने में आपको थोड़ा सा शुरू में तो दिक्कत होगी दोस्तों, क्योंकि वो जो है कैमरे के मॉड्यूल के अंदर दिया गया है, तो अलग से जैसे फील होता है तो वो चीज़ तो बिल्कुल भी नहीं है। तो थोड़ी सी प्लेसमेंट में दिक्कत होगी दोस्तों आपको शुरू में, बाकी आदत हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों चलिए इसको रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितना टाइम लगाता है ये रीस्टार्ट होने में। बाकी इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज तो काफ़ी अच्छी मिल जाती है, लेकिन इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा एवरेज दिया गया है मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव। अगर आप एक बहुत ज़्यादा नॉर्मल यूज़र हैं, जैसे आपको व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करना है, तो दोस्तों इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी थोड़े बहुत अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, फ़ोन के अंदर स्पीड बढ़िया चाहिए, गेम वगैरह आपको खेलना है, तो दोस्तों इसके अंदर आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि इसके अंदर आपको इतना ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर नहीं दिया गया, काफ़ी नॉर्मली मिलता है। बैटरी दोस्तों इसके अंदर आपको दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। लेकिन मुझे इसके प्राइस को देखते हुए दोस्तों इसमें कमी ये लगी, टाइप सी केबल होनी चाहिए थी, चार्जर फास्ट होता बॉक्स के अंदर तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता, जो चीज़ इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं थोड़ा ज़्यादा टाइम हो चुका है। बाकी चलिए ऑन हो चुका है, अब इसकी एप्लीकेशंस भी ओपन करके देखते हैं कितना टाइम लगाता है दोस्तों ये एप्लीकेशंस ओपन करने में।
अभी भी वैसे दोस्तों ये प्रॉपर ऑन नहीं हुआ है, एप्लीकेशंस अभी भी लोड ही हो रही हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है अभी लैग कर रहा है। तो इतनी स्पीड आपको देखने को मिलती है इसके अंदर कुछ इस तरीके से। बाकी चलिए अब एप्लीकेशंस ओपन कर लेते हैं। होपफुली अब जो है सारी एप्लीकेशंस लोड हो चुकी हैं। तो डायलर मैंने ओपन किया दोस्तों, आप देख सकते हैं इतने इसमें जो है इतना टाइम लग रहा है डायलर ओपन होने में भी, प्रॉपर ओपन नहीं हुआ था। मैसेजेस ओपन कर लेते हैं तो इसके अंदर भी थोड़ा ज़्यादा ही टाइम लगा, थोड़ा लैग कर रहा है। इसी के साथ दोस्तों कैमरा ओपन कर लेते हैं इसके बाद। तो इसके अंदर आपको जो स्पीड देखने को मिलती है काफ़ी नॉर्मली मिलती है, आप इससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा। नॉर्मली उसके अंदर भी आपको नॉर्मली स्पीड देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा फास्ट भी नहीं है। चलिए इन एप्लीकेशंस को दोबारा ओपन करते हैं, देखते हैं हो सकता है फर्स्ट टाइम में थोड़ा लोड हो रहा हो। तो अभी भी दोस्तों स्पीड आपको ऐसी देखने को मिलती है। तो परफॉर्मेंस को लेकर दोस्तों ये फ़ोन मुझे थोड़ा स्लो ही लगा, इतना ज़्यादा बढ़िया स्पीड आपको देखने को नहीं मिलती। बाकी दोस्तों कैमरे की बात करें तो बैक साइड पर इसके अंदर आपको मेन कैमरा दिया गया है थर्टीन एम पी तेरह मेगा पिक्सल। परफॉर्मेंस जो है दोस्तों कैमरे की वो आपको अच्छी मिल जाती है, इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। कलर्स वगैरह फ़ोटोज़ के आपको सही मिल जाते हैं, थोड़े से डार्क होते हैं, बाकी दोस्तों अच्छे लगते हैं इसके फ़ोटोज़। इसी के साथ दोस्तों पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी एज डिटेक्शन, बैकग्राउंड ब्लर को लेकर ये फ़ोन मुझे ठीक ठाक लगा, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी कैमरे को लेकर। तो कैमरे इसके अंदर आपको अच्छा मिल जाता है, परफॉर्मेंस आपको कैमरे की सही मिल जाती है। बाकी अगर आपको कैमरे की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी एक बार चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल में बहुत सारी वीडियोज़ हैं दूसरे फ़ोन्स की, उनको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों जो चीज़ इसके अंदर मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी वो है इसकी रैम और स्टोरेज। इसके अंदर आपको छः जी बी रैम मिल जाती है एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज के साथ। बाकी सारी चीज़ें तो मुझे इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा एवरेज ही लगी इसके प्राइस को देखते हुए। एक तो इसके अंदर आपको जो है दोस्तों परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा स्लो दी गई है। इसी के साथ दोस्तों display full H D plus नहीं है। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो है चार्जर 18 वाट का नहीं दिया गया, टाइप सी केबल नहीं मिलती। तो जितना ज़्यादा इसका प्राइस है उस हिसाब से फीचर्स आपको नॉर्मली मिलते हैं इसके अंदर। मुझे पर्सनली दोस्तों ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा एवरेज लगा। बस रैम और स्टोरेज अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप इसको ख़रीद सकते हैं। बाकी दोस्तों आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी एक बार चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा इस बजट में। ग्यारह बारह हज़ार के आसपास दोस्तों आपको और दूसरे बढ़िया फ़ोन्स भी देखने को मिल जाते हैं। चैनल में और दूसरी फ़ोन्स की भी काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हैं दोस्तों, उनको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। आपको दोस्तों अगर इसका कंपैरिजन देखना है किसी और अपने पसंद के फ़ोन के साथ तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। आपको ये फ़ोन कैसा लगा कैसा नहीं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए Whatsapp पर, फेसबुक पर। ऑनलाइन कई बार सेल लगती रहती है, बढ़िया फ़ोन्स के रेट जो है काफ़ी कम हो जाते हैं। हो सकता है दूसरा आपको फ़ोन्स जो है सस्ते मिल जाए दोस्तों और ज़्यादा अच्छे। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।